दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है कि परिक्षा की तयारी नहीं हो पाती है, नहीं कर पाते बच्चे, कोई अपनी वज़ा हो सकती है, सबकी अलग अलग वज़ा हो सकती है, आप उस वज़ा को चाहे तो कमेंट में लिख सकते हैं, वज़ा पर हम चर्चा नहीं करेंगे इस वी तैयारी नहीं हो पाई है तो डर तो बच्चों को लगता ही है कि परिक्षा आखिर कैसे पास की जाएगी तो आपको डरने की जरूरत नहीं है आपको ये वीडियो कंप्लीट देखनी है इस वीडियो में हम आपको एक तरीका बताएंगे जिस तरीके को अपना कर आप का समझ में आएगा और उस तरीके का इस्तेमाल करेंगे तो आप परिक्षा में पास नहीं होपाएंगे तो बाकी बातें बाद में करेंगे पहले आप तरीका समझ लीजिए क्योंकि तरीके की आपको सबसे ज्यादा जरूरत है अगर आपका एक्जाम नजदी का चुका है लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कर दे एक काम बिल्कुल फ्री में है उसे कर लीजिए कुछ नहीं करना रेड करलर में लाल रंग में सबस्क्राइब लिखा है उसे दबा कर चैनल सबस्क्राइब कर ले साथ में घंटी का बटन आएगा तीन तरह क गंटी के बटन होते हैं All Notification सबसे उपर वाला गंटी का बटन दबा लीजिएगा ये सब कुछ बिल्कुल फ्री है फायदा ये होगा कि हमारी वीडियो आप तक समय समय से पहुंचती रहेगी आपको help मिलती रहेगी तो चलिए शुबात करते हैं और समझते हैं दोस्तों ज पते करते एकजाम बिल्कुल पास आजाता है तो वज़ा कोई भी हो काम आपको एक ही करना है सबसे पहला काम है कि आपको घवराना नहीं है आपको अपने दिमाग से ये डर निकाल देना है कि आपकी तैयारी नहीं हुई है 50% एकजाम आपका यही कबर हो जाता है इसी बात से अगर आपके दिमाग से ये डर निकल जाए confidence आ जाए आप इसको overconfidence भी कह सकते हैं आप नहीं कहें आपके लिए तो ये confidence ही रहेगा लेकिन आपके teacher या कुछ student जिनकी तयारी हो रखी है वो ऐसा मानेंगे कि आप overconfidence लेकिन ऐसा तब होगा जब आप उनको बताएंगे ऐसा आपको overconfident नहीं होना बस आपको एक सहच समझदार व्यक्ति होना है उस वक्त ऐसा होना चाहिए अब ध्यास से हो जाता है वो भी हम आपको बता देंगे कैसे आप बन सकते हैं लेकिन सबसे पहला काम आपका यही है कि आपको अपने दिमाग से डर निकाल देना है ऐसा समझ इसलिए समझना है क्योंकि आप वाक्य में पढ़े लिखे हैं आप जिस भी क्लास में अगर आप 9th में हैं तो पिछले 8 सालों से आप पढ़ाई कर रहे हैं अगर आप 8th में हैं तो आप 7 सालों से पढ़ाई कर रहे हैं अगर आप graduation के final year में हैं तो आप 14 सालों से पढ़ाई तो आप इतने सालों से पढ़ाई कर रहे हैं तो क्या आप पढ़े लिखे नहीं हैं? आप पढ़े लिखे हैं, आप समझदार हैं. पहले अपने दिमाग को ये बात समझा दीजिए. घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, उसके बाद काम आता है दूसरा. दूसरा गाम आपको ये करना है कि आपके एकजाम में जितना भी समय बचा है. एक दिन, दो दिन, तीन गंटे, पाँच गंटे, चार गंटे, दो गंटे, जितना भी. अगर आप उस टाइम से पहले एक बार उस लेबस जिसका आपका एकजाम है, उस लेबस को एक बार सरसरी नजरों से देख लीजिये यानि आपको लगभग लगभग सारी चीजें जो लगता है कि हाँ ये जरूरी हैं ज्यादा नंबर कवर करती हैं उन्हें एक बार पढ़ लेना है रटने की कोशिश नहीं करनी है बस आपको उन्हें याद करने की कोशिश करनी है जितना हो सके बस महनत नहीं करनी आप जैसे रास्ते में चलते हुए किसी को देखते हैं या कुछ पढ़ते हैं या आप किसी का फोर नमबर याद करने की कोशिश करते हैं सिर्फ उतना ही प्रयास आपको करना है ज्यादा जोर दिमाग पर नहीं देना है और एक काम अभी और बताते हैं बिल्कुल आसान है जिसे अगर आप करेंगे तो वहत फाइदा देगा आपको नमबर बटोडने में बस उसके बाद आप परिक्षा भवन पहुँचेंगे एक्जाम हॉल में पहुँचेंगे आपके सामने पेपर आएगा आपको उसमें प्रशनों के उत्तर नहीं आते होंगे ऐसा आपको लगेगा पहले लगेगा परिक्षा में आप पहुँचेंगे तो आपको लगेगा कि तयारी नहीं है लेकिन हमने आपको बताया कि आप एक समझदार विक्ति हैं ऐसा आपको मानना है एक्जाम सेंटर में आपके सामने question paper आएगा question paper को आप देखेंगे और उसको पढ़ेंगे पढ़ते हुए आपको ऐसा feel होगा कि आपने ये सारी चीजें पढ़ी हैं सुबह पढ़ी हैं लेकिन recall नहीं कर पाएंगे वो चीजें आपको याद नहीं आएंगी आखिर क्या लिखें शुरुआत कैसे करें ये चीज आपके लिए उल्जन पैदा करेगी तो वहाँ पे आपको panic नहीं होना है आपको घवराना नहीं है जिन चीजों के उत्तर आपको आते हैं या जो ऐसा लग रहा है कि धुंदली धुंदली यादे छपी उसके बाद अपने दिमाग में एक रूप रेखा तयार कीजिए लिखने की आप देखेंगे कि आपको सही से चीजें क्रम अनुसार याद आने लग जाएंगी इसका अभयास आपको करना पढ़ता है अभयास कैसे किया जाता है वो भी हम आपको नेक्ट वीडियो में बता देंगे लेकिन आपको इतना जरूर करना होगा बस आप ये ध्यान रखिए कि आप बहतर उत्तर अगर लिखेंगे एक को नंबर अच्छे मिलेंगे और बहतर उत्तर एक समझदार वक्ति लिख सकता है और आप समझदार हैं कुछ ऐसे प्रश्ण मिलेंगे जो आपने सुबा नहीं पढ़े होगे तो भी आपको घबराना नहीं है आपने पिछले आठ साल जो पढ़ाई की है पिछले नो साल पढ़ाई की है जितना भी आपने पढ़ाई एक साल से तो आपने क्लास में ही पढ़ाई की है तो क्लास में जितनी भी बातें आपने सुनी है माल लीजिए कोई सवाल कोई प्रश्न आपके सामने आया और आपको समझ मैंने या रहा लेकिन आप इतना अगर अंदाजा लगा पाएं कि वो सवाल किस चैप्टर से है तो भी आप उसको हल कर सकते हैं आप अगर ये समझ लेते हैं कि किस चैप्टर से है बस आपने क्लास में जितना भी सुना होगा उन चीजों को टीचर के मुह से जो भी सुना होगा वो शांत मन से आपको समझदार बन कर चीजें याद करनी है और लिख देना है आप यकीन मानिए अगर आपकी तयारी नहीं हो पाई है तो आप इस तरीके का इस्तमाल कर सकते हैं पहली बात तो आपको तयारी करनी चाहिए हर रोज काम करना चाहिए जिस समझदारी की हमने बात की है वो समझदारी भी एक दिन में विक्सित नहीं होती है इसके लिए आपको हर रोज पढ़ना पड़ता है मन शांत रखना पड़ता है सही उत्तर कैसे लिखा जाता है सही उत्तर की रोप रेखा क्या होती है इसके लिए अभ्यास करना पड़ता है लेकिन अगर आप अभ्यास कर नहीं पाए हैं तो भी आपके पास जितना समय है उसको बिना घवराए सही से इस्तेमाल करें दूसरा काम आपको ये करना है जो सबसे जरूरी है कि आप जब सुबा क्योंगे ब्लैंक होगा आपका दिमाग तो आपको बोलना कम है जितना हो सके उमीद करते हैं आप हमारे द्वारा बताई गई बात को समझ गए होंगे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए कोई सवाल है अगर आपको कुछ